नमस्कार शोताओं, स्वागत है आपका कथा संग्राले में, जहां हम आपके लेकर आते हैं दिल्चस्प किस्से और कहानिया। आज हम आपके लेकर आए हैं मुझ्शी प्रेमचंद द्वारा लिखित जहांकी। तो चलिए शुरू करते हैं। कई दिनों से घर में कलहा मचा हुआ था, मा अलग मूँ भुलाए बैठी थी, स्त्री अलग, घर की वायू में जैसे विश भरा हुआ था। किसी ने उसे कुछ खाने को ना दिया, ना उससे बोला, ना कुछ पूछा। अम्मा ने मेरी बहन के घर तीजा भीजने के लिए जिन समानों की सूची लिखाई, वह पत्नी जी को घर की स्थिती देखते हुए अधिक मालुम हुई। अम्मा खुद समझदार है, उन्होंने थोड़ी बहुत कांच्छांट कर दी थी, लेकिन पत्नी जी के विचार से और कांच्छांट होनी चाहिए थी। पांच साड़ियों के जगे तीन रहें तो क्या बुराई है, खिलोने इतने क्या होंगे, इतनी मिठाईगी क्या जरुवत। उनका कहना था जब रोजगार में कुछ मिलता नहीं, दैने कारों में खींचतान करनी पड़ती है, धूद घी के बजट में तकलीफ हो गई, तो फिर तीजे में क्यों इतनी उदारता की जाए। पहले घर में दिया जला कर तब मस्जिद में जलाते हैं, ये नहीं कि मस्जिद में तो दिया जला दें और घर अंदेरा पड़ा रहे। इसी बात पर साज बहु में तकरार हो गई, फिर शाखे भूट निकली, बात कहां से कहां जा पहुँची गड़े हुए मुर्दे उखाड़े गए। इसे दोनों बक्षों का समर्थन करता जाता था, पर स्वार्थवश मेरी सहनुबूती पतनी के साथ ही थी। खुलकर अम्मा से कुछ ना कहा सकता था, पर दिल में समझ रहा था कि जाती नहीं की है। दुकान का ये हाल है कि कभी-कभी भोनी भी नहीं होती, असामियों से टका वसूल नहीं होता, तो इन पुरानी लकीरों को पीट कर क्यों अपनी जान संकट में डाली जाए। बार-बार इस ग्रहस्थी के जंजाल पर तबियत जुचलाती थी, घर में तीन तो प्रानी है और उनमें भी प्रेमभाव नहीं, ऐसी ग्रहस्थी में तो आग लगा देनी चाहिए। कभी-कभी ऐसी संक सवार हो जाती थी कि सब को छोड़ छाड़ कर कहीं भाग जाओ, जब अपने सर पड़ेगा तब इनको होश आएगा, तब मालूम होगा कि ग्रहस्ती कैसे चलती है। अगर अम्मा ने अपनी सास की साड़ी धोई है, उनके पाउं दबाए है, उनकी घुड़किया खाई है, तो आज वे पुराना ऐसा बहु से क्यों चुकाना चाहती है, उन्हें क्यों नहीं दिखाई देता कि अब समय बदल गया है, बहुएं अब भयवश सास की गुलामी नहीं करती है, प्रेम से चाहे उनके सिर के बाल नो चलो, लेकिन जो रोब दिखा कर उन पर शासन करना चाहो तो वह दिन लद गया, सारे शहर में जनमाश्टमी का उतसब हो रहा था, मेरे घर में जंगराम चड़ा हुआ था, संध्या हो गई थी, पर घर अंधेरा पड़ा था, मन हूसी अच्छा ही हुई थी, मुझे अपनी पत्नी पर क्रोधाया, अरे लड़ती हो तो लड़ो, लेकिन घर में अंधेरा गयो रखा है, जाकर कहा, क्या आज घर में चिराग ना जलेंगे, पत्नी ने मूँ फुला कर कहा, जला क्यों नहीं लेते, तुमारे हाथ नह है, मेरी देह में आग लग गई, बोला, तो क्या जब तुमारे चरण नहीं आया थे, तब घर में चिराग ना जलते थे, अम्मा ने आग को हवा दी, नहीं, तब सब लोग अंधेरे ही में पड़े रहते थे, पत्नी जी को अम्मा की स्टिपड़ी ने जामे के बाहर कर दिय बोली, जलाते होंगे मिट्टी की कूपी, लालटे इन तो मैंने नहीं देखी, मुझे इस घर में आये, दस साल हो गए, मैंने डाटा, अच्छा चुप रहो, बहुत बड़ो नहीं, अह, तुम तो ऐसे डाट रहे हो, जैसे मुझे मोल लाये हो, मैं कहता हूँ चुप रहो, क्यों चप रहूँ, अगर एक कहोगे तो दो सुनोगे, इसी का नाम प्रतिवत्र है, जैसा मुझे होता है, वैसे ही बीडे मिलते हैं, मैं परास्थ होकर बाहर चला आया, और अंधेरी कोठेरी में बैठा हुआ, उस मनहूस घड़ी को कोसने लगा, जब इस कुल अच्छनी जैदेव जी ने दौर पर पुकारा, अरे, आज ये अंधेरा क्यों कर रखा है जी, कुछ सूचता ही नहीं, कहां हो, मैंने कोई जवाब ना दिया, सोचा ये है, आज कहां से आकर सर पर सवार हो गया, जैदेव ने फिर पुकारा, अरे कहा हो भई, बोलते क्यों नहीं, कोई जवाब ना मिला, जैदेव ने दौर को इतनी जोर से जंजोडा कि मुझे बैह हुआ कई दर्वाजा चोखट बाजू समेत गिरना पड़े, फिर भी मैं बोला नहीं, उनका आना खल रहा था, जैदेव चले गए, मैंने आराम की सांस ली, बारे शैतान टला, नहीं घं गंटों से रखाता, मगर पांच ही मिनिट में फिर किसी के पैरों की आहट मिली, और अपकी टॉर्च के तीफ प्रकाश से मेरा सारा कमरा भर उठा, जैदेव ने मुझे बैठे देखकर कूतुखल से पूछा, अरे तुम कहां गए थे जी, घंटों ची का किसी ने जवाब तक ना दिया, यह आज क्या मामला है, चिराग क्यों नहीं जले, मैंने बहाना किया, क्या जाने मेरे सिर में दर था, दुकान से आकर लेटे तो नीद आ गई, और सोए तो घोडे बेच कर, मुर्दों से शर्त लगा कर, हाँ यार नीद आ गई, मगर घर में चिराग तो जला की बनी है कि देखते ही बनता है, ऐसे ऐसे शीशे और बिजली के समान सजाये हैं कि आखे जपक उठती है, सिहासन के ठीक सामने ऐसा फवारा लगाया है कि उसमें से गुलाब जिल की फुआरे निकलती है, पर मेरा तो चोला मस्त हो गया, सीधे तुमारे पास दोड़ा चला बहुत जहां किया देखी होंगी तुमने, लेकिन ये औरी चीज़ है, आलम फटा पड़ता है, सुनते हैं दिल्ली से कोई चतुर कारीगर आया है, उसी की एक करामात है, मैंने उदासी इन भाव से कहा, मेरी तो जाने की इच्छा नहीं है भाई, सिर में जोर का धर्द है, कह दिया मैं ना जाओंगा, और मैंने कह दिया जरूर ले जाओंगा, मुझ पर विजय पाने का मेरे मित्रों का बहुत असान नुस्खा याद है, यो हाथा पाई, धींगा, मुश्ती, धौल धप्पे में किसी से पीछे रहने वाला नहीं हूँ, लेकिन किसी ने मुझे कुछ नहीं चलती, मैं हाथ जोडने लगता हूँ, घिगियाने लगता हूँ, और कभी-कभी रोने भी लगता हूँ, जैदेव ने वही नुस्खा आजमाया, और उसकी जीत हो गई, संधी की वही शर्थ ठहरी कि मैं चुपके से जाकी देखने चला चलू। कि भिक्षा ना दूँगा चाहे जो कुछ हो, मारवाडी उन्हीं के देश का था, कुछ देर तो उनके पूरवजों का बखान करता रहा, फिर उनकी निंदा गरने लगा, अंत में द्वार पर लेट रहा, सेट जी ने रती भर परवाना की, भिक्षुक भी अपनी धुन का पक्का था, सारा दिन द्वार पर बेदाना पानी पड़ा रहा, और अंत में वही मर गया, तब सेट जी पसीजे और उसकी क्रिया करम इतने धूमधाम से की कि बहुत कम किसी ने की होगी, भिक्षुक का सत्याग रह सेट जी के लिए वरदान हो गया, उनकी अंतह करण में भ मार गलक थे, फिर भी हमें आद घंटे बाद भीतर जाने का अफसर मिला, जैदेव सजावट देख देखकर लोट पोट हुए जाते थे, पर मुझे ऐसा मालूम होता था कि इस बनावट और सजावट के मेले में कृष्ण की आत्मा कहीं खो गई है, उनकी वह रत्न जटत ब धनी मनुष्य धन में लोटने वाले इश्वर की ही कल्पना कर सकता है, धनी इश्वर में ही उसकी श्रद्धा हो सकती है, जिसके पास धन नहीं वह उसकी दया का पातर हो सकता है, श्रद्धा का कदापी नहीं मंदर में जहदेव को सभी जानते हैं उन्हें तो सभी जगे सभी जानते हैं मंदर के आंगन में संगीत मंडली बैठी हुई थी केलकर जी अपने गंधर्वे विध्याले के शिश्यों के साथ तंबूरा लिए बैठे थे पखावज, सितार, सरोध, वीना और जाने कौन-कौन बाजे जिनके नाम भी मैं नहीं जानता उनके शिश्यों के पास थे कोई गीत बजाने की तयारी हो रही थी जैदेव को देखते ही केलकर जीने पुकारा मैं भी तुफैल में जा बैठा एक शण में गीच शुरू हुआ समा बंध गया जहां इतना शोरगुल था कि तोप की आवाज भी ना सुनाई देती वहां जैसे माधुर्य के उस प्रभाने सब किसी को अपने में डुबो लिया जो जहां था वही मंत्र मुग्दसा खड़ा था मेरी कलपना कभी इतनी सचित्र और सजीव न थी मेरे सामने ना वो बिजली की चकाथाउन थी ना वह रतनों की जगमगाहट ना वह भौतिक विभूतियों का समार हो मेरे सामने वही यमना का तठ था गुल्म लताओं का घूंगट मूपर डाले हुए वही मोहिनी गववे थी वही गोपियों की जलक्रीडा वही वन्शी की मधुर्धवनी वही शीतल चांदनी और वही प्यारा नंद किशोर जिसकी मुक्छवी में प्रेम और वातसल्ले की जोती थी जिसके दर्शनों ही से हृदय निर्मल हो जाते थे मैं ऐसी आनन विस्मृती की दशा में था कि कंसर्ट बंध हो गया और आचारे केल करके किशोर शिष्य ने धृपत अलापना शुरू किया कलाकारों की आदत है कि शब्दों को कुछ इस तरह तोड मरोड देते हैं मन में एक नए संसार की स्रिष्टी होने लगी जहां आनन्द ही आनन्द है प्रेम ही प्रेम त्याग ही त्याग ऐसा जान पड़ा दुख केवल चित्त की एक वृत्ती है सत्य है केवल आनन्द एक स्वच्छ करुणा भरी कोमलता जैसे मन को मसोसने लगी ऐसी भावना मन में उठी की वहां जितने सज्जन बेठे हुए थे सब मेरे अपने हैं अभिन्न हैं फिर अतीत के गर्ब से मेरे भाई की स्मृती मूरती निकल आई मेरा छोटा भाई बहुत दिन हुए मुझसे लड़कर घर की जमाज अथा लेकर रंगून भाग गया था और वहीं उसका देहांत हो गया था उसके पाशविक विवहारों को याद करके मैं उनमत हो उटता था उसे जीता पा जाता तो शायद उसका खोन पी जाता पर इस लमें स्मृती मूरती को देखकर मेरा मन जैसे मुखरित हो उठा उसे आलिंगन करने के लिए व्याकुल हो गया उसने मेरे साथ, मेरी स्त्री के साथ, माता के साथ, मेरे बच्चे के साथ जो-जो कटू, नीच और घ्रिनास पद्वेभार किये थे, वह सब मुझे भूल गए मन में केवल यही भाव ना थी, मेरा भाईया कितना दुखी है मुझे इस भाई के प्रती कभी इतनी ममता ना हुई थी फिर तो मन की वह दशा हो गई जिसे विहलता कह सकते है शत्रुभाव जैसे मन से मिट गया था जिन जिन प्राणियों से मेरा बैर भाव था जिन से गाली गलोज, मार पीट, मुकदमा बाजी, सब कुछ हो चुकी थी वह सभी जैसे मेरे गले में लिपट-लिपट कर हस रहे थे फिर विद्या की मूर्ती मेरे सामने आखडी हुई वह मूर्ती जिसे दस साल पहले मैंने देखा था उन आखों में वही विकल कमपन था वही संदिक्ध विश्वास कपोलों पर वही लज्जा लालिमा जैसे प्रेम सरोवर से निकला हुआ कोई कमल पुश्प हो वही अनुराग, वही आवेश, वही याचना भरी उत्सुकता जिसमें मैंने उस ना भूलने वाली रात को उसका स्वागत किया था एक बार फिर मेरे हृदे में जाग उठी मधुर स्मृतियों का जैसे स्त्रोथ सा खल गया जी ऐसा तडपा कीसी समय जाकर विद्या के चर्णों पर सिर रगड कर रहूँ और रोते रोते बेसुत हो जाऊँ मेरी आखें सजल हो गए मेरे मुह से जो कटू शब्द निकले थे वैस सब जैसे मेरी ही हृदे में गड़ने लगे इसी दशा में जैसे ममता मई माता ने आकर मुझे गोद में उठा लिया बालपन में जिस वादसल्य का आनंद उठाने की मुझे में शक्ती ना थी वह आनंद आज मैंने उठाया गाना बंद हो गया सब लोग उठ उठ कर जाने लगे मैं कलपना सागर में ही डूबा रहा सहसा जैदेव ने पुकारा चलते हो यह बैठे ही रहोगे तो ये थी आज की कहानी उमीद है आपको पसंद आई होगी तो ऐसी ही एक अच्छी और दिल्चस्प सी कहानी के साथ आपके सामने फिर प्रस्तत होंगे तब तक के लिए नमस्कार